Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator and welcome to our channel. आज के इस वीडियो में हम लोग reactivity series को लर्न करने के लिए एक बहुत ही सिंपल ट्रिक देखने वाले हैं, जिससे ये जो पूरी reactivity series है ना, ये आपको लर्न हो जाएगी और इसके बाद इस reactivity series को आप लोग नहीं भूलोगे। देखो वैसे बहुत सारी ट्रिक्स होती हैं, मे भी ऐसा हो सकता है कि इसके अलावा कोई और ट्रिक है जिससे आपको पहले से लर्न है, तो आप उसी ट्रिक से लर्न करना, कोई नई ट्रिक उस केस में आपको सीखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आपको reactivity series लर्न है। बट जिन बच्चों को reactivity series लर्न नहीं है उनके लिए ये ट्रिक मैं आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले जो हमारे पास reactivity series है उसको हमने लिख दिया है। This is the reactivity series, आपको पता है जो हमारे पास मेटल्स टॉप पर आते हैं वो क्या होते हैं, मोस्ट रिएक्टिव, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। तो ये जो मेटल्स हैं ना हमेशा ही कंपाउंड्स के फॉर्म में मिलते हैं, कभी भी ये फ्री स्टेट में नहीं मिलेंगे, ठीक है। फ्री स्टेट में नहीं मिलेंगे, अपने कंपाउंड्स के फॉर्म में, यानी कि कंबाइंड स्टेट में हमेशा ये हमको मिलते हैं नेचर में, ठीक है। अब हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी हैं ना वो मोस्टली हमारे पास रिएक्टिव ही होते हैं, बट हाइड्रोजन से नीचे जितने भी हैं ये हमारे पास लेस रिएक्टिव होते हैं। जो बॉटम पर आ रहे हैं बिल्कुल वो लीस्ट रिएक्टिव हैं, जैसे कि ए you gold, ये क्या है, लीस्ट रिएक्टिव। प्लैटिनम भी नीचे ही आता है, वो भी क्या है, लीस्ट रिएक्टिव, ठीक है। इसके अलावा देखो अगर मेटल रिएक्ट करता है एसिड के साथ तो आपको पता है सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, ठीक है। तो ये जो मेटल है ना ये एसिड में से हाइड्रोजन को तभी डिस्प्लेस कर पाएगा जब वो reactivity series में उससे ऊपर आ रहा है, जैसे कि जिंक प्लस एच सी एल, तो यहाँ पर जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है तो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा, बट अगर आप Ag प्लस एच सी एल करोगे तो कोई भी रिएक्शन अकर नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि Ag H से नीचे आ रहा है तो Ag H से क्या है, लेस रिएक्टिव, तो वो H को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें समझ में आ गई। अब हम ट्रिक पे आ जाते हैं। ट्रिक मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लिखी हुई है तो आप लोगों ने देख ही ली होगी, ठीक है। कौवे ने कहा मोगली अब जिंदगी फटी पुरानी हो चुकी है, आगे आओ। This is the very simple trick, चलो देखते हैं, ठीक है। कौवे के क्या होता है, पोटेशियम, ने एन ए सोडियम, कहा सी ए कैल्शियम, मोगली एम जी मैग्नीशियम। अब तो अब को आप ए एल से रिलेट करो, एल्यूमिनियम होता है। जिंदगी जेड एन क्या होता है, जिंक। फटी एफ ई यानी कि आयरन, पुरानी तो यहाँ पर पीबी आएगा जो कि लेड होता है, हो तो यहाँ पर एच जो आ रहा है वो हाइड्रोजन है, ठीक है। चूंकि सी यू ये क्या होता है, कॉपर होता है।
यहाँ पर जो है आएगा वहां पर आपको एच जी याद रखना है। एच जी क्या होता है? मरकरी। आगे ए जी क्या होता है? ये सिल्वर। आओ, ठीक है, तो यहाँ पर ए यू जो कि क्या होता है? गोल्ड। तो ये पूरी जो reactivity series है आपको याद करनी है। ट्रिक आई होप समझ में आ गई होगी। इसको चार पांच बार बोलो, लिखो और ये इजीली लर्न हो जाएगा। कौवे ने कहा मोगली अब जिंदगी फटी पुरानी हो चुकी है, आगे आओ, ठीक है। पोटेशियम, कौवे ने कहा मोगली अब जिंदगी फटी पुरानी हो चुकी है, आगे आओ, ठीक है। तो आई होप यार ये जो ट्रिक है आपको लर्न हो चुकी होगी। इसके अलावा मैं आप लोगों को बता देती हूँ, हम लोगों ने हमारे दो बैचेस लॉन्च कर दिए हैं, उन्नति और निपुण, ठीक है। ये जो निपुण बैच है ये आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव एटी फाइव रुपीज़ में हम दे रहे हैं, जिसमें आप लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल रहे हैं, पंद्रह सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स यहाँ पर हम सॉल्व करने वाले हैं, वो भी live. Chapter wise all subjects की वर्कशीट्स यहाँ पर सॉल्व हो रही हैं। सिर्फ ये प्राइस आपको एक बार पे करना है, पूरे साल की वैलिडिटी आपको मिल रही है। इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं यार। ये जो वर्कशीट्स है ना, ये भी हम लोग लाइव सॉल्व करवा रहे हैं। डाउट सॉल्विंग सेशंस हो रहे हैं आपके, अगेन ये भी लाइव रहेंगे। हैंड रिटन नोट्स जो हम टीचर्स ने आपके लिए बना रखे हैं वो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो आपको इससे ज़्यादा क्या चाहिए एट जस्ट दिस प्राइस। तो आपको क्या करना है, Adda247 का ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। वहाँ पर class 10th कैटेगरी में आप लोगों को चले जाना है और वहाँ पर जाके ये बैच को परचेस कर लेना है। अब उन्नति और निपुण में डिफरेंस क्या है, तो ये मैंने बताया। यहाँ पर जो क्लासेस आपको मिलेंगी चैप्टर की वो रिकॉर्डेड हैं, बट यहाँ पर पूरी आपको क्लासेस लाइव मिलने वाली हैं। बाकी अगर आप उन्नति खरीदते हो ना तो ये निपुण आपको फ्री मिलता है, यानी कि ये जितने फीचर्स हैं ये सारे फीचर्स आपको यहाँ ऑटोमेटिकली मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम साइंस के थ्री डी मॉडल्स भी आपको दे रहे हैं, ई बुक्स भी हम यहाँ पर आपको देने वाले हैं, लाइव क्लासेस सारे चैप्टर्स की क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रहे हैं। तो हर एक चीज़ आपको इन दोनों बैच में मिल रही है। ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, this is for two thousand and fifty rupees और इसका प्राइस सिर्फ फाइव एटी फाइव है। तो जो बच्चे इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं वो इसको खरीद सकते हैं। अदरवाइज जो महापैक है वो उन्नति बैच ही है, क्योंकि उन्नति बैच में आपको ए टू जेड हर एक चीज़ मिल रही है। अगेन मैं बता देती हूँ, ये जो प्राइस है सिर्फ आपको एक बार पे करना है और पूरे साल की वैलिडिटी जब तक आपके एग्जाम्स नहीं हो जाते तब तक रहेगी, ठीक है। तो आई होप यार this particular thing is clear to you people. और ट्रिक तो मैंने बता दी है, तो अच्छे से इसको लर्न कर लेना, रिवाइज कर लेना। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स होंगी ना वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो आप लोग उनको भी चेकआउट कर सकते हो। सो दैट इज इट, हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care, all the very best.